हमारे देश में ये चुना वैसा हुआ, वरना आपने देखा होगा, तीस साल तक लगातार देश में, विशे सुप से, वैसे ये ड्रामे भाजू तो लंबे समय से चल देगी है। एक ऐसा प्रिंट आउट, एक ऐसा टेग, फैशन हो गई थी, कुछ भी करो उसको लगा लो, आपने गंगा स्दान करने जिसना पुन्य मिल जाता था। उस टेग का नाम था, और फुरी तरह नकली, उस टेग का नाम था सेकुलरिजम। और नारे लगते दे, सेकुलर एक हो जाओ, सेकुलर एक हो जाओ। आपने देखा होगा, 2014 से 19 आते आते हैं, उस भूरी जमात ने बोलना ही बन कर दिया। इस चुनाओं में, एक भी राजनितिक दल, सेकुलरिजम का नकाब पहन करके, देश को गुम्रा करने की हिम्मत नहीं कर पाया है। ये बेनकाब हो गए, दूसरा हिंदुस्तान में कोई चुनाओं ऐसा नहीं गया, जिसके केंद्र बिंदु में महंगाई न रही हो। ये चुनाओं ऐसा हैं, जहां महंगाई, एक भी विरोधी दल ने आरोप नहीं लगाया है। ये चुनाओं ऐसा है, कि जिसमें हिंदुस्तान के पिछले कोई भी चुनाओं उठा लिए। सब चुनाओं प्रस्टाचार के मुद्दे से रंगे से रंगे गए थे। प्रस्टाचार के मुद्दों पर चुनाओं लड़े गए थे। प्रक्ताचार के मुद्दे पर जबाब देने पड़े थे ये पहला चुनाव था जिसमें इस देश का कोई राज़ितिक दल पांच साल के शासन पर प्रक्ताचार का एक आरोप नहीं लगा पाया चुनाव का एक मुद्दा नहीं भारत के लोगचंत्र में ये तील चीज़े कॉंस्टन रही है इस चुनाव में मिसिंग थी और इसलिए पॉलिटिकल पंडितों को समझ नहीं आ रहा था किस तराजू से चीज़ों को तोला जाए